सिर्फ पाँच मिनट में स्त्री आपके प्यार में तड़प उठेगी। जी हाँ भक्तों, यदि आप किसी से सच्ची मोहब्बत करते हैं और वह स्त्री पुरुष आपसे प्यार नहीं करता या नहीं करती, आप चाहते हैं वह भी आपसे प्यार करने लगे, आपकी मोहब्बत में बेचैन हो जाए, आपकी मोहब्बत में तड़पने लगे, तो आज हम आपके लिए मोहब्बत में जीत हासिल करने का, प्यार में जीत हासिल करने का बड़ा ही पावरफुल और एक असली वशीकरण विधि आज हम आपको बताएंगे, जिसको यदि आप अच्छे से समझ लेते हैं और जैसे जैसे हम बता रहे हैं वैसे वैसे इस विधि को आप कर देते हैं, तो यकीन मानिए पल भर में ही किसी भी लड़का लड़की को अपनी मोहब्बत में बेचैन कर सकते हैं, अपनी मोहब्बत में उसको तड़पा सकते हैं, अपने प्यार में उसको गुलाम बना सकते हैं। आप जैसे जैसे उससे चाहेंगे वह वैसे वैसे करने लगेगा, करने लगेगी। फिर चाहे वह स्त्री पुरुष कोई आपका पति हो, पत्नी हो, गर्लफ्रेंड हो, बॉयफ्रेंड हो, कोई भी हो, किसी के लिए भी आप इस विधि को कर सकते हैं। घर बैठे कर सकते हैं, बिल्कुल मुफ्त में कर सकते हैं। इसके लिए आपको किसी तांत्रिक, मौलवी, बाबा, पंडित किसी के पास जाने की कोई आवश्यकता नहीं। आप खुद से घर बैठे बिल्कुल मुफ्त में इसको कर सकते हैं। फिर चाहे वह स्त्री पुरुष कोई आपका पति हो, पत्नी हो, गर्लफ्रेंड, बॉयफ्रेंड, कोई भी हो, किसी के लिए भी कर सकते हैं। तो करना क्या है, चलिए मैं आपको बताता हूँ। पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ इसको करना है, पूरे यकीन के साथ इसको करना है। मैं गारंटी देता हूँ हंड्रेड परसेंट आपका काम होगा। यह विधि आप जो है किसी भी दिन कर सकते हैं, ठीक है। इसमें दिन का भी कोई विशेष वो नहीं है। मुस्लिम वशीकरण है, बहुत ही पावरफुल और ज़बरदस्त वशीकरण है। आपको क्या करना है, सबसे पहले सात सौ छियासी आपको लिख देना है इस तरह से, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इस तरह से एक बॉक्स सा आपको बनाना है। इसको बॉक्स को आपको तीन भागों में कर देना है, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पर लिख देना है आपको इसके अंदर हुब, ठीक है, ये आपको लिख देना है। अब इसके अंदर आपको ये लिखना है, ठीक है, ये जीम, इस तरह से आपको बना देना है। ये से आपको अगर ये नहीं पता है तो जैसे जैसे हम बता रहे हैं वैसे वैसे ही आपको इस सेम बना देना है। यहाँ पर आपको क्या करना है, लड़के का नाम लिखना है, जिसको भी आप अपने वश में करना चाहते हैं, जो भी है वो लड़का लड़की, उसका आपको यहाँ पर नाम लिखना है। अब मान लिया आप लड़के का नाम लिख रहे हैं यहाँ पर, तो आपको लड़के के नाम के आगे बिन लगा देना है। यदि लड़की का नाम लिख रहे हैं तो यहाँ पर आपको बिनते लिखना है, ठीक है, इसके आगे बिनते लिख देना है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको माँ का नाम लिखना है, जो भी उसकी माँ का नाम है वो नाम लिखना है। अब किसकी माँ का नाम लिखना है, मतलब कि इसका आपको नाम लिखना है, जो है जिसको जो भी आपका प्यार है उसकी माँ का आपका यहाँ पे नाम लिख देना है। यदि माँ का नाम नहीं पता है आपको तो यहाँ पर आपको माँ की नाम की जगह पर हव्वा लिख देना है, ठीक है। इसकी जगह पर आपको हौवा लिख देना है, ठीक है। बस इतना सा आपको तावीज़ बनाना है, ठीक है। जैसे जैसे हमने बनाया है सेम इसी तरह से बनाना है। अब आपको क्या करना है, इसको इतना निकाल लेना है, ठीक है। फालतू के कागज़ को आपको हटा देना है। बहुत से जो है क्या नाम, ये नाम भी हटा देते हैं, लेकिन नाम नहीं हटाना, इस चीज़ का विशेष ध्यान देना है आपको, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इसको मान लिया जैसे कि आपने इसके ऊपर बनाया है तो इसको इस तरह से छोटा सा मोड़ लेना है, ठीक है। सावधानी से इस प्रकार से छोटा सा इसको आपको बना लेना है। बनाने के बाद अब आपको क्या करना है, इसको धागे से या किसी भी चीज़ की सहायता से इसको बांध देना है, ठीक है। धागा इसके ऊपर लपेट देना है। अब आपको इसको ले जा कर के कहीं घर से बाहर जाना है। घर से बाहर जा कर के आपको कोई भारी पत्थर, वजनदार पत्थर मिले, उस पत्थर के नीचे दबाकर इसको आपको चले आना है। बस इतना सा कार्य आपको करना है। और इतना करने के बाद आप देखेंगे जिसके लिए भी यह विधि आपने की थी वह आपकी मोहब्बत में बेचैन हो जाएगी, आपकी मोहब्बत में तड़पने लगेगी, तुरंत आपके पास चली आएगी, आपसे संपर्क बनाने की कोशिश करेगा, करेगी।